तलेन के गांव बावड़ी खेड़ा के हाई स्कूल में साइकिल वितरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। विधायक राज्यवर्धन सिंह ने इस कार्यक्रम में शिरकत की और छात्राओं को साइकिल बांटी। वहीं साइकिल पाकर छात्राओं के चेहरे खिल उठे। गाजियाबाद के मीडिया सेंटर में अचानक भयंकर आग लग गई। आग लगने की वजह से लाखों का नुकसान हो गया। आग लगने की जानकारी दमकल विभाग को दी गई। सूचना के बाद मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया।
आप लोग की जो टीम है यहाँ पर पहुंची है, आपने किस प्रकार से देखा, किस प्रकार से आग लगी है और क्या घटनाक्रम पाया गया?
ये लगभग 9:15 बजे सूचना मिली कि मीडिया सेंटर में आग लगी है और तत्काल जो है 2-3 गाड़ियां रवाना की गई और हमने दोनों SSO को स्वयं भी रवाना हुआ। यहाँ आके देखा कि मीडिया सेंटर के एक हिस्से में जो सोफ़ा वगैरह रखा हुआ था और फॉल सीलिंग सब जो है जल रही थी, तत्काल उसको बुझाया गया और बाकी चूँकि धुआं भरा हुआ था तो चारों तरफ खिड़की दरवाजे खोल करके उसको किया गया, वेंटिलेशन काम किया गया।
इसके बराबर में सूचना विभाग भी है, क्या वहाँ पे भी कुछ क्षति पहुंची है?
नहीं, सूचना विभाग और जो कार्यालय वो पूरी तरह सुरक्षित है, उनको बचा लिया गया है और केवल जो एक ही हिस्से में आग लगी है, नुकसान हुआ। कारण जांच के बाद पता लगेगा कि किस कारण से आग लगी।
ठीक। पर क्या हुआ था, आप जब आपने देखा क्या था यहाँ पे स्थिति?
ये हमारा मीडिया सेंटर है। यहाँ पे शॉर्ट सर्किट की वजह से बहुत भयंकर आग लग गई है, जिसकी वजह से सब कुछ जलकर राख हो गया। बराबर में ही सूचना विभाग है, वहाँ पर भी थोड़ी आग लगी है, पर फायर ब्रिगेड की टीम ने आग को बुझा दिया है।
अच्छा, तकरीबन कितने का नुकसान इसमें होगा अभिषेक जी?
करीबन लाखों रुपए का नुकसान है। काफ़ी समय से इसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं जो सब कुछ जलकर खाक हो चुका है।
ठीक है।
सोनू, आपने देखा होगा यहाँ पे आग लगी है, आप मौके पे आए होंगे, क्या स्थिति रही होगी उस समय की?
हाँ, अंदर सोफे में कोई ये पता नहीं लगा किस वजह से आग लग गई थी। अंदर CCTV कैमरे थे, LED थी और भी 2-3 AC थे, सब में आग लग गई। पूरे पूरे अंदर एकदम पूरे में आग लग गई है। अब यहाँ टोटल जितनी भी मीडिया टोटल हम सारे यहीं पे बैठने वाले हैं, सभी चैनल के लोग। अब आग लग गई तो सब बेघर से हो गए हैं, कुछ और कोई है भी नहीं। काफ़ी प्रयास भी करा हमने बुझाने का, लेकिन आग तेज़ थी। जब तक फायर वायर ब्रिगेड आई जब तक सब जल गया, राख हो गया।
ठीक है।
यूपी के बिजनौर में गरीबी की मार झेल रहे एक पिता ने अपनी ही मासूम बेटी का महज 1 लाख रुपए में सौदा कर दिया। मायका वालों को जैसे ही बच्चे की बेचने की खबर लगी तो पूरा परिवार थाने जा पहुंचा। यूपी के कुशीनगर में शिक्षा मित्रों ने अर्धनग्न होकर प्रदर्शन किया और सरकार से उनका भविष्य सुरक्षित करने की मांग की। यूपी के शाहजहांपुर में दबंगों ने एक बुजुर्ग दंपत्ति को मामूली सी बात पर गोली मार दी। गोली लगने से बुजुर्ग पति पत्नी गंभीर रूप से घायल हो गए। आनन फानन में घायलों को जिला अस्पताल में रेफर कर दिया।
गोली लग क्या इनकी स्थिति है और किस तरीके का इलाज किया जा रहा है?
हमारे पास नंदे लाल और बिमला देवी करके दो पेशेंट आए हुए हैं। नंदे लाल को लेफ्ट साइड चेस्ट में फायर आर्म इंजरी है जिनको भर्ती करके उपचार चल रहा है।
उनकी वाइफ भी हैं?
हाँ, उनकी वाइफ है, उनको लेफ्ट शोल्डर पर है चोट लगी हुई है, उनको भी भर्ती करके उपचार हो रहा है।
साहब, थाना निगोही क्षेत्र से पति पत्नी की गोली लगने का मामला सामने आया, क्या मामला और क्या कार्रवाई की है?
थाना निगोही के पृथ्वीपुर भटपुरा गांव में आज दो पक्षों में जो है कहासुनी हुई, फिर उसके बाद में एक फायरिंग हो गई, जिसमें दो लोग घायल हो गए हैं। इस संबंध में थाना निगोही पर अभियोग पंजीकृत कराया जा रहा है और विधिक कार्रवाई की जा रही है।
यूपी के बुलंदशहर में एक मां ने अपनी ही बेटी को फंसाने के लिए अपने ही गैंग रेप की घिनौनी साजिश अपने पति के साथ मिलकर रच डाली। मगर जब साजिश का खुलासा हुआ तो पुलिस भी सख्ते में आ गई। पुलिस ने गैंगरेप की शिकार पीड़ित मां को उसके पति सहित गिरफ्तार कर लिया।
से एक महिला कंप्लेन दे दिया, सुबह सुबह उनकी घर में 3 लोग आया, इनका हस्बैंड का बंधक बनाया, ऐसे इनका बार बार 2 लोग बलात्कार कर दिया, ऐसे बैटरी इन्वर्टर 2 मोबाइल का लूट करके चली गई। उसी में माँ उनका बेटी का भी नामजद कर दिया, मतलब बेटी के खिलाफ मेरा शक है, बेटी ही ये लोग का बेच करके ये कर रहा है। इसी केस में ये है मेडिकल में बलात्कार का कोई पुष्टि नहीं आया। ऐसे ही इनसे थोड़ा गहराई से जांच करने समय ये खुद ही बताया, मैं झूठी मुकदमा लिखा था, मेरा एरिया में ऐसे 4-5 महीने पहले ही एक चोरी हो गई। अभी इसमें रियल केस ये है, 2 मोबाइल का एक इन्वर्टर बैटरी का नकबजनी का केस है, वो सही केस है। बेटी के खिलाफ इसलिए दे दिया, बेटी अभी ये बोल रहे हैं बेटी के खिलाफ मेरा शक है, लेकिन ये आ रहे हैं ये इन्हीं कम्युनिटी से दूसरा कम्युनिटी वाला से बेटी का प्यार था, जबरदस्ती इन्हीं की सेम कम्युनिटी में शादी कराया, वो 3 महीने के बाद किससे प्यार है उनके साथ चली गई, इसलिए माँ का बेटी के खिलाफ वो है बहुत नाराज था अंदर अंदर। इसी केस में उनका भी नामजद कर दिया। अभी हम लोग वो है 392 लूट का धारा ऐसे बलात्कार का वो रिमूव करके इन्हीं के खिलाफ 195 ऐसे पुलिस का फॉल्स एविडेंस दे करके किसी को जेल भेजने के उद्देश्य में फॉल्स कंप्लेंट फॉल्स एविडेंस देना, उसी में 195 सेक्शन में ये दोनों का हम जेल भेज रहा है। ऐसे 164 स्टेटमेंट भी आज ही करेंगे, इनका जेल भेजेंगे हम लोग। ये बेटी का बयान में ये बोल रहे हैं उनका मतलब उनकी मर्जी के खिलाफ किसी को दूसरा से भेजा, ये भी बोल रहे हैं बेटी कोई ऐसे 40,000 पैसा लेकर के उनका जबरदस्ती उधर शादी करा है, वो भी उनका बयान में बोल रही है। ये 100% एक ऐसे नकबजनी का केस था, मतलब पूरा फर्जी मुकदमा लिख करके सभी को मतलब नाम ऐसे ये समय वेस्ट कर दिया, इसलिए ये जेल जाएंगे, आगे सबूत के आधार पर जल्दी हम चार्जशीट भेजेंगे।
नगर परिषद जौरा वैसे तो बहुत ही सुर्खियों में रहता है, पर अब कुछ नजारा हटके है। यहाँ सीएमओ पद के लिए इस समय घमासान मचा हुआ।
नाम क्या है सर आपका?
संतोष कुमार सिहार,
जी, आप इस नगर पालिका में किस पद पर आप?
नगर पालिका दतिया में राजस्व निरीक्षक के पद पर था।
जी।
और 20 तारीख को 20/6/2019 को शासन ने मेरा आदेश किया प्रभारी सीएमओ जौरा से।
जी।
जी, जो कि आपको पद ग्रहण किया आपने या नहीं किया?
हाँ, 21 तारीख का गैप करके 22 तारीख को हमने यहाँ पे ज्वाइन किया। 4:30 बजे मैं नगर पालिका जौरा में उपस्थित हुआ, मैंने ज्वाइन किया। ज्वाइन करके जब मैं यहाँ से निकला तो करीब 9:30 बजे सीएमओ साहब की व्हाट्सएप पे मुझे सीएमओ साहब ने ही अपने आदेश से 22 तारीख को रिलीज कर दिया।
जैसे कि आपका प्रकरण नजर में आया कि आपका दो सीएमओ और दो सहायक यंत्री मतलब इंजीनियर होने का क्या कारण है ये?
देखिए, नगर पालिका जौरा में पहले काफ़ी अच्छी तरह से चल रही थी। अब जो दो सीएमओ, एक जो हरी जी अभी आए हैं, वो माननीय उच्च न्यायालय के आदेश से जौरा में आए हैं, तो हमने उनको उच्च न्यायालय का आदेश देकर ज्वाइन कर लिया। लेकिन।
करौली कोर्ट के बाहर दिन दहाड़े फायरिंग के मामले में नया मोड़ आ गया है। इस मामले में कार सवार और बाइक सवार युवकों ने एक दूसरे पर फायरिंग कर दी। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। मुजफ्फरनगर के चरथावल कस्बे में स्कूली बच्चों ने जल बचाओ रैली निकाली। रैली के माध्यम से बच्चों ने लोगों को जल बचाने को लेकर जागरूक भी किया।
आज दिनांक 1/8/2019 को जिलाधिकारी महोदया के अनुपालन में सम्मेलन विद्यालय मथुरा में जल संचयन अभियान के अंतर्गत एक रैली का आयोजन किया गया, जिसमें सभी ग्रामवासियों को जल के संचयन के विषय में बताया और कहा कि अगर जल नहीं होगा तो हमारा जीवन बहुत ही दूभर हो जाएगा। अतः हमें जल की बचत करनी चाहिए और हमें जब भी हमारे पास कोई मेहमान आए घर पर, उसको भी हमें आधा गिलास पानी देना चाहिए और आधा गिलास पानी दूसरी बार देना चाहिए, जिससे कि पानी की बचत हो सके। और हमने गांव में सभी को जागरूक किया और बताया कि हमें समरसेबल का यूज़ बहुत ही कम मात्रा में करना चाहिए और जब भी कभी वर्षा हो तो हमें उसके पानी को स्टोर अवश्य करना चाहिए। इस रैली में हमें सभी ग्रामवासियों, ग्राम प्रधान तथा अध्यापक, अध्यापिका और छात्रों का विशेष योगदान रहा। धन्यवाद।
हसनपुर के पुरुषोत्तम शरण राम मूर्ति सरस्वती कन्या इंटर कॉलेज में हरियाली तीज के उपलक्ष्य में विभिन्न प्रतियोगिताओं का आयोजन हुआ। प्रतियोगिताओं में विद्यालय के छात्राओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।
My name is Ankita Sharma. I am principal of Purushottam Sharan Rammurti Saraswati Kanya inter college. आज हमारे विद्यालय में हरियाली तीज के उपलक्ष्य में मेहंदी प्रतियोगिता, केश प्रतियोगिता और हमारे स्कूल में राखी प्रतियोगिता, बच्चों ने बहुत सुंदर राखियां बनाई हैं और इसी के साथ में बच्चों ने पूजा की थालियां भी सजाई हैं। और ये कार्य हम इसलिए करा रहे हैं जिससे बच्चों को प्रोत्साहन मिले, बच्चे आगे बढ़ें और क्रिएटिव जो बच्चों की जो एक्टिविटी होती है उसमें वो पार्टिसिपेट करें। और इसी के साथ में हमारे जितने भी कमेटी मेंबर्स हैं उन्होंने भी हमें पूरा पूरा सहयोग दिया है, यहाँ आए हैं और बच्चों का प्रोत्साहन वर्धन किया।
शाहजहांपुर के जलालाबाद थाना क्षेत्र में प्रधानाचार्य के घर में डकैती की वारदात हुई। बदमाश छत के रास्ते घर में घुसे और परिवार को बंधक बनाकर असलहों के दम पर लूटपाट की।
थाना जलालाबाद क्षेत्र की ये घटना है। यहाँ पे छानबीन अभी की जा रही है और सभी पहलुओं पे हम लोग एविडेंस कलेक्ट कर रहे हैं और जल्द से जल्द वर्कआउट करेंगे इसको। ये बता रहे हैं कि स्कूल के प्रिंसिपल हैं और इनके घर में ये वारदात हुई है और सभी टीम्स FSL की और डॉग स्क्वाड की टीम लगाई गई हैं और घटना को जल्द से जल्द वर्कआउट करने का प्रयास किया जा रहा है।
आपने अभी तक किसी भी जिला अस्पताल में बीमारों का इलाज होते देखा है, लेकिन मुरादाबाद जिला अस्पताल के सर्जिकल वार्ड के बेड नंबर 11 पर भर्ती शहनवाज को मौलवियों द्वारा निकाह पढ़ाते देखा तो आसपास अपने मरीजों के तीमारदार भी भौचक्के रह गए।
और जो अभी एक निकाह हुआ है अस्पताल के अंदर, वो कौन है आपके?
जी जी, मेरा भतीजा है।
क्या वजह है जो अस्पताल के अंदर निकाह पढ़वाना पड़ा?
असलियत में ये पुलिस केस हो गया था, बेटी लड़की को लेके चले गए थे ये, वो भी भतीजी है, वो भी रिश्तेदार की बेटी है, उसे लेके चले गए थे ये। उन्होंने इसे मारा थोड़ा, तो उसे पुलिस केस होगा दिया। बाकी बाद में हमने तो वो लोग बोले ऐसा है, इनका कर दीजिए, फैसला हो जाएगा उसमें। मैं इनके दोनों में निकाह कर दिया।
तो दोनों परिवार अब
जी दोनों एक सहमत है,
सहमत है।
सहमत है।
दोनों रिश्तेदार हैं आपस में, एक दूसरे से सहमत है, कोई बात नहीं।
मुरादाबाद के गांव सिहोरा बाजे की मिल्क में एक युवक की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो जाने के बाद इलाके में सनसनी फैल गई। युवक की मौत की खबर पुलिस को दी गई। जानकारी के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज जांच शुरू कर दी।
क्या नाम है आपका?
किसका किसका? रुक्मणी नाम है मेरा तो।
जी रुकमणी जी, ये बताइए आपके पति के साथ में क्या घटना घटित हुई है और क्या मामला है पूरा?
अरे दुश्मन ले गए यार। एक से महीना से पीछे पड़ गए।
कब ले गए थे आपके पति को?
दुश्मनी बहुत दिनों से चल रही। एक बार तो सिहोरे मारा घेर घेर के। अरे फिर गांव में दारू पिवा रहे एक महीना से। और मुझे कल सवेरा मारा उस जगह उसकी लुआई नहीं मारा, उसकी बुरा की बहू ने मुझे उनने भी मारा। कल रात मेरे आदमी को मार के जना दाग दारू पिवा के मोड़े पर मार डाल गए।
क्या क्या नाम उन लोगों के जिन लोगों ने आपके पति को मारा और यहाँ पर आपके दरवाजे में क्या क्या नाम है?
ये राजू नाम। भूरा।
कितने व्यक्ति थे आपको आपके पति को मारा है?
भूरा।
क्या क्या नाम था और कौन कौन लोग थे?
भूरा। राजू।
किस समय मारा था आपके पति को?
रामअवतार।
5:30 बजे की बात हुई, मैं तो घर भी ना आई।
अच्छा, तो आपके पति को किस टाइम ले गए थे यहाँ से बुलाया घर से?
मुझे पता ना कोई घर ना, मेरे बालक के कह रहा है पापा यहाँ बैठे बीड़ी पी रहा है, यहाँ से ले गए बुला के, कोई पता ना कब ले गए, मैं ना आई घर।
अच्छा, क्या पुलिस मौके पर आई थी यहाँ पर?
बिल्कुल ना आई, रात में लगा मर गई पुलिस तो जाने कहाँ चली गई।
अच्छा, तो क्या चाहती हो आप? कार्रवाई चाहती हो उन पर?
हाँ, कार्रवाई में इनकी गाना से झांकर बांधने इनके मोड़ों से। मुझे तो बस झांकर मारने हैं, खून का बदला खून चाहिए मुझे, इनकी जान चाहिए मुझे, पैसा नहीं चाहिए। जिंदगी में भी ना कुछ हो रहा है मुझे।
जालौन के ग्राम पंचायत बवई में इन दिनों लोग टूटी और कीचड़ भरी सड़कों को लेकर परेशान हैं। गांव में जगह जगह गंदगी का अंबार लगा हुआ है। गांव की हालत देखकर लगता है कि गांव विकास से कोसों दूर है।
यहाँ पर पूरी नाली पड़ी है, मतलब कूड़े में, वहाँ में गंदगी पीछे, और मच्छर पूरी पूरी है, कभी सफाई नहीं हुई यहाँ पर। और देखो बच्चा गिर जाते हैं और मच्छर काफ़ी लगते हैं यहाँ पर, और बीमारी बहुत पैदा हो रही। ठीक है, मच्छर घर घर बुखार में पड़ा आदमी मच्छर के कारण। ठीक है, खंजरा की कई बार बात करी तो वो कहता बजट में नहीं यहाँ पर, चाहे कुछ करो आप। ठीक है, कैसे निकलें बताओ, क्या करें यहाँ पर। देखो कितना पानी भरा है, वो आंगनबाड़ी केंद्र है, वहाँ पर बच्चे भी पढ़ते हैं, वहाँ दुनिया के बच्चे गिर जाते उल्टन में, नाली बड़ी बड़ी है ना, कभी सफाई हुई उसमें। देखो आप चल के।
हिंडौन के गांव रिठौली के ग्रामीणों ने गांव रिठौली को अलग पंचायत बनाने की मांग को लेकर जिला कलेक्टर से मिले और उन्हें एक ज्ञापन सौंपा। चरथावल के बिरालसी में राजीव पुंडीर के नेतृत्व में तिरंगा यात्रा को लेकर एक मीटिंग का आयोजन किया गया, जिसमें चरथावल क्षेत्र के युवा सदस्यों ने भाग लिया और रूट का निर्धारण किया गया।
भाई साहब, क्या मामला है? अब यात्रा निकालो।
हर वर्ष की बात, इस वर्ष भी तिरंगा सद्भावना यात्रा हम लोग निकाल रहे हैं। चरथावल ब्लॉक से शुरू होगी है और इसमें उम्मीद है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रवासी सहयोग करेंगे हम लोगों का तिरंगा सद्भावना यात्रा में। और मैं सभी लोगों से अपील करना चाहूँगा, जो भी तिरंगा सद्भावना यात्रा में आए, कृपया कर हेलमेट लगा के आए। किसी की हेलमेट की व्यवस्था नहीं है तो उसकी हेलमेट की व्यवस्था हम कराएंगे, क्योंकि सुरक्षा जरूरी है। सुरक्षा नहीं होगी तो फिर।
कुशीनगर के खड्डा में सुभाष चौक चौराहे पर मारुति और बाइक में जोरदार टक्कर हो गई। इस हादसे में बाइक सवार पूरी तरह से घायल हो गया, जिसके बाद मौके पर मौजूद लोगों ने बाइक सवार को नजदीकी सीएचसी में भर्ती कराया। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने मारुति सवार एक व्यक्ति को हिरासत में लेकर जांच शुरू कर दी है। टोडाभीम के ग्राम पंचायत नांगल शेरपुर के ग्रामीणों ने अतिक्रमण हटाने की मांग को लेकर जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है। ग्रामीणों के अनुसार तहसीलदार ने अतिक्रमण हटाने के लिए नोटिस दिया है, लेकिन फिर भी अतिक्रमण को नहीं हटाया जा रहा।
क्या नाम है आपका?
कहाँ से आए हो आप?
नांगल शेरपुर।
क्या समस्या को लेकर आप जिला कलेक्टर से मिले हो आज?
हमारी जो तालाब पेटे की ज़मीन है उसमें कुछ लोगों ने अतिक्रमण कर रखा है और उसकी पैमाइश हो चुकी है, पर उस पैमाइश के आधार पर भी उसको कार्य खाली भी कराया जा रहा है। कभी उसको कम बता दिया जा रहा है, कभी उसको ज़्यादा बता दिया जा रहा है, कभी किसी का नाम उस लिस्ट में से हटा दिया जा रहा है, कभी जोड़ दिया जा रहा है।
कभी जोड़ दिया जा रहा है।
कुछ लोग वहाँ नीचे अधिकारी कर्मचारी से मिले हुए हैं, तो वो उसको ऐसे टाल मटोल नीति अपना करके समय को गुजार रहे हैं।
किसने कर रखा अतिक्रमण?
क्या सर?
किसने कर रखा अतिक्रमण?
नांगल शेरपुर सरपंच राकेश मीना और कहीं नाम वही
गांव के लोगों ने,
कलेक्टर साहब ने क्या दिया आपको आश्वासन?
है बहाने कर रखे सबसे ज्यादा।
कलेक्टर साहब से मिले, क्या आश्वासन दिया आपको?
एसडीएम साहब मिले, एसडीएम साहब कलेक्टर साहब ने एसडीएम साहब को ऑर्डर किए हैं। इसके ऑर्डर पहले भी साहब ने कर चुके हैं, पर उन पर कार्रवाई नहीं, वो भी वहीं नीचे पहुंचा देते हैं, नीचे से फिर वो कागज आ जाते हैं। 2-3
सुनवाई नहीं।
चलो आज करीब 6 महीने से घुमा रहे हैं इधर उधर से।
प्रक्रिया हो गई है, 6 महीने से घुमा रहा है।
सपोटरा की ग्राम पंचायत नारोली डांग के माली में अचानक कुत्ते ने मोर पर हमला कर दिया। इस हमले में मोर घायल हो गया। वहीं मोर घायल होने की सूचना वन विभाग को दी गई। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में लैंड रिकॉर्ड के एक क्लर्क संजय भागवानी के 3 ठिकानों पर लोकायुक्त ने छापेमार कार्रवाई की है, जिसमें 7 रजिस्ट्रियां, जेवरात और नकदी प्राप्त की गई है।
कार्रवाई करी है आपने?
एक अपराध कायम हुआ है, डीए का केस अपराध संजय भागवानी के खिलाफ कायम हुआ है। उसी के परिप्रेक्ष्य में आज छापा मारा गया। 3 जगह छापा मारा गया है, द्वारकापुरी में, गांधीनगर में और श्रुति इनक्लेव में।
अभी बरामदी का तो पता ही नहीं पड़ा होगा, अपने केस बना लिया इसके बाद।
ये हमारा प्रक्रिया है कि केस बनने के बाद जो भी हम लोग कार्रवाई करते हैं, छापा की कार्रवाई करते हैं, इन्वेंट्री उसमें बनाते हैं और जो सामान होता है उनका एक वैल्यूएशन करवाते हैं। बाद में मेरी टीम, टेक्निकल टीम करती है और जिस जिस भी एजेंसी से हमारा जानकारी लेना होता है ले करके आगे कार्रवाई करते हैं।
ये 2.5 साल पुराना केस पड़ा है ये।
2016 में केस आया था, उसके बाद प्राथमिक जांच हमारे यहाँ चल रहा था, उसके बाद ये अपराध कायम हुआ है।
सर पूरा मामला क्या था सर, थोड़ा मार्गदर्शन दें।
एक 2016 सितंबर महीने में एक चोरी हुई थी। चोरी में जब चोरी का खुलासा हुआ तो उसमें जो रकम हुआ था करीब 2-2.5 करोड़ रुपया पुलिस की थी और उसी के ऊपर से एक शिकायत हुई थी कि इतना पैसा एक सरकारी कर्मचारी के पास कैसे आया। उस शिकायत की जांच लोकायुक्त के द्वारा की गई। जांच में पाया गया कि वो इस रकम को जस्टिफाई नहीं कर पाया कि कैसे आया था। तो ये उसी के बाद अनुपातहीन संपत्ति का प्रकरण लग रहा था जो हम लोग के द्वारा दर्ज किया गया और दर्ज करने के बाद आज कार्रवाई की गई है।
सर ये जो आपने इसको अपराध पकड़ा है, वो किस पे पदस्थ था वो?
ये रेवेन्यू विभाग में थे।
क्या क्या पोस्ट थी सर?
ये लिपिक थे, सहायक वर्ग 2।
दो थी सर। ठीक, thank you.
Moradabad police ने नकबजनी चोरी और लूट की वारदातों का खुलासा करते हुए दो बदमाशों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उनके पास से 3 लाख की चोरी का सामान और मोबाइल फोन बरामद किए हैं।
लैट और इंटेलिजेंस विंग 2 की टीम ने संयुक्त रूप से आज प्रातः मुखबिर की सूचना पर एक शातिर कुख्यात अभियुक्त को गिरफ्तार किया। पूछताछ पर उसने नकबजनी व लूट की 5 घटनाओं का इकबाल किया। उन घटनाओं से संबंधित लगभग 3 लाख रुपए के सोने व चांदी के गहने और 8 मोबाइल फ़ोन उससे बरामद किए गए। इसका एक अन्य साथी जो इसके द्वारा लूटे गए व नकबजनी से चोरी किए गए माल को खरीदता था, उसको भी पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किया गया है। इसका एक साथी फरार है, जिसकी गिरफ्तारी के प्रयास जारी हैं।
आपराधिक इतिहास क्या है इसका?
इनके विरुद्ध जो भूप सिंह नाम का अपराधी जो गिरफ्तार हुआ है, मुख्य अपराधी, वो 17 मुकदमे उसके खिलाफ नकबजनी व चोरी के दर्ज हैं।
इनके पास से क्या क्या बरामद हुआ सर?
इनके पास से जो नकबजनी व लूट में जो सामान चोरी किया गया था व लूटा गया था वो बरामद हुआ है, जिसमें सोने के 23 अदद गहने हैं, चांदी के काफ़ी मात्रा में गहने हैं, कैश है, प्लस मोबाइल फ़ोन्स हैं।
किस तरह से ये घटना का?
घटना करने के पहले ये किसी न किसी शराब की दुकान पर जाते थे, वहाँ से देसी शराब लेकर आते थे और उसके बाद अपने साथी के साथ बैठकर वहाँ।
हिंडौन सिटी में कच्चा बनियान गिरोह के आतंक की तस्वीरें सामने आई है। यहाँ एक व्यक्ति पर गिरोह के सदस्यों ने हमला कर दिया, जिससे व्यक्ति घायल हो गया। सपोटरा में 1 से लेकर 7 अगस्त तक स्तनपान सप्ताह मनाया जा रहा है, जिसके चलते सामुदायिक चिकित्सालय हाडोती में एक संगोष्ठी का आयोजन किया गया। भरतपुर के गांव जसपुरा मारोली में मानवता को शर्मसार करने का मामला सामने आया है। बता दें कि यहां 25 साल के युवक ने एक बुजुर्ग महिला से दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
मुलजिम की तलाश जारी है और बुढ़िया को, पीड़िता को CHC बयाना में भर्ती कराया गया है, जिसका इलाज जारी है।